हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सब। तो आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल EDUTAINMENT HUB के इस परिवार में। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को दस मोस्ट इंपॉर्टेंट English सेंटेंस देंगे। तो I hope कि आप लोग इस वीडियो के एंड तक बने रहे और आप लोग को कितने क्वेश्चन के आंसर पता थे कमेंट में जरूर बताएं। तो आज का हमारा सबसे पहला सवाल है, नल चालू करो। तो आपके पास अब सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है टर्न ऑन the tap. अब हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, एक मिनट रुको। तो आपके पास अब सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है वेट ए मिनट। अब हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है, तुम डरपोक हो। तो आपके पास अब सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोगों को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है you are a crowd. अब हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, मैं उसकी मदद करूंगा। तो आपके पास सबसे पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोगों को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है I will help him. अब हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, समय पर जाना। तो आपके पास सबसे पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है कम ऑन टाइम। अब हमारा क्वेश्चन नंबर छह है, तुम थके हुए लग रहे हो। तो आपके पास सबसे पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है you look tired. अब हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, वह कहाँ है। तो आपके पास सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है वेयर is he. अब हमारा क्वेश्चन नंबर आठ है, समझने की कोशिश करो। तो आपके पास सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है ट्राई टू अंडरस्टैंड। अब हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है, मुझे मत बताओ। तो आपके पास सबसे पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब।
तो इसका जवाब है do not tell me. अब हमारा क्वेश्चन नंबर दस है, इसका लास्ट क्वेश्चन ये आपके लिए। तो आपके पास अब सिर्फ पाँच सेकंड का समय जवाब देने के लिए। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताएं। तो टाइम स्टार्ट होता है अब। तो इसका जवाब है this is for you. तो ये थे आज का हमारे दस मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्लिश सेंटेंस। तो I hope कि आप लोगों ने खुद को रैंक किया होगा और कमेंट में बताया होगा कि आप लोगों को कितने क्वेश्चन के आंसर पता थे। तो ऐसे यूजफुल कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर करें, जिससे कि ऐसे यूजफुल कंटेंट जब भी आते तो आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचते रहे। तो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर और आपने अपना कीमती समय उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया।